मज हुआ अंभा ओर देखे जो दोस्तों आप जो हम जानेंगे काई भार क्या होताए कि आपको बहा कि उपर तो पूछहा जाता है यूट के इन पार्थ होते हैं एक तो फ्रॉस हे प्रतिक वारे में पुछा है कि यह फूं सा है है, यह भी पूछ जाता है, यह फॉंस अ क्या है ज्यादा गहरा है में ने, पंब एक्जाम है वह उपका हो चुका है ज्यादा आपको मस्टेख्ष में टैंसल इनी के जुर्ग नहीं, परीशान होने के जुर्ग आब जो पार्स हैं और न देखते हैं किस प्रकार के पार्स है यहां देगी आपको दिखाई देर नीचे यह एर क्लीजीनर है, जिसके वाईयू सोदक के नाम से भी जाना ज़ा हूँ मैं फ्ज़गा सा और आपको दिखाता हूं गयरहें के अंधर इसको यहाँ air प्रवेश करें लेकिन वर्तमान समय में आप देखोगे लग बग आप जो गाईडियों के अंदर आपको जो आपके दिल्य पुलिश के अंदर के आम तो उसी बात को मैं幫्स करना चाओंगा आने वाड़े समय में अधेकतर ऐर क्लीनर यूज होते हैं कि अब उस बाशा में कईों की आपक्ति वीठी के से जो कृस्तर है एलमोनी मलाय की भी होते हैं काफ्ट ताइलन की भी होते हैं और सेमिंटिल की पहले जो वाहनों की यूज आंदर यूज करते थे जैसे बड़े वाहन थे उनके अंदर कास्टाइन के पिश्टन होते और तो वहान थे अलमूनी मलायागे और सेमिस्टील के एरक्राफ्ट वाईयू यानों में यूज होते थे लेकिन लगबग आप देखोगे छोटे वहान या बड़े वहान में आपको दिखाता हूं प्रेक्टिकली रूप में दिखा के भी आपको में दिखाता हूं यहां देखिए यह फोटे की ए और बड़े पिस्टिन ये भड़े पास ती अब यह भी आप रहे हैं यह बड़े वाहन की अब देखिए तो नों नों गोगे यहां भी ऐलमूनी मलायागी है और यह भी आलमूनी मलायगी हैं तो उन्होंने कि आप भासा की परिवर्टित कर दिया आम तोर यह निन कि लगबग जो आम त्वर पर ज्यादा तर जिस त्रीकी से यूज रही है, तो सभी वानों में अईलमूनी अमलाय की जो प्रिष्टन वो यूज रही है. तो इसह प्रकार सी आने वाडा परसन यह भी सकता है कि आम तोर पर ज़्यातर वर्तमान सम्भे में, किस प्रकार के एर क्लीनर रीउस होते हैं अगर यह पूछ अजय कि कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के ओल बाथ और दूसरा आप राइख है तो बासा है जो सब्दों की जो पकड़ है को देखिया इसके बाद की दोस्तों यहां जो आपको एक अकेला दिखाई दे रहा है यह एक वैक्यूम बूस्टर या ब्रेक बूस्टर या ब्रेक शल्बू के नामसी से जाना जोता है अकेला बागेश का स्विक रूप आगे से दिखाई देरें या इनके अन्दर जो एलिमेंट उता है कि यह जो की बाद मेंorta यह चेंज हो जाते हैं तो तो यह कहाता है आपको फ्यूल फिल्टर थै इसके बर दिखाई से इसके बार में देखिए कि दोस्तों है यहां को यह जो आकर्थी दिखाई दे दियुकों बहुत यह अपने डखा होगा अपर आपकी बैक से अंदर बीच कहें इसे बोलते शोक-बजोरबर वह वहान के अंदर आपने देखा हो एक उसके अंदर यात्रियां भी बैठते हैं और समान है वह भी रिखा जाता है तो सडक के जटके हैं उनको प्रतीत ना हो उसी के साथ में उनका इस्सा होता है सोक अबजॉर्वर के नाम से जाना ज़रता है मेरा तो कि यहीं को दिकाए देखिए कि अगरे यह उतार रिंगेर जो की फ्लाइविल की यहां लगा रहता है फ्लाइविल-आगि-भाषण बैब उतसे से फ्लाइभील या वैक्ती पालत चक्कर और एक नाम हो रहा है मक्की का पहिया भी इसे वोज से उसका तो उसके उपर ही क्या रहता है रहं गयर आप जैसे इगनिशन स्वीच को ओन करते हैं तो देखिए यह इसलफ चाटर रहे है मैं दिखाना चाहता हूं अपको यह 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 जो self starter है इसके उपर उपर जो दिखाई दे रहा है Solonide switch है बैटरी का positive wire है Solonide के शिरसे जोड़ा रहता है negative wire engine body से attack रहता है तो यहां आगे इसके दिखाई दे रहे यह pnion आपको दिखाई दे रहे यह क्या करता है इस ring gear से mess हो जाता है इस ring gear से क्या हो जाता है mess हो जाता है है ना आपने ignition switch on किया गाड़ी start वी pinion बहा निकड़ा ring gear से mess हो गया और यह किस पे लगा हुगा है flywheel पे जब flywheel घूम जाएगा और flywheel किस पे लगा हुगा है crane shaft के पश्च भाग यानिके पिछले भाग पर अगले भाग पर vibration damper pulley उत्ती है तो flywheel को गुमा दिया तो संपूर इंजन ही क्या हो गया गतीमान हो गया चल्लेमान हो गया ठीक है ना सबसे ज़्यादा जो विदूत कंज्यूम करता है यही self starter करता है लग भग यह मान लिजे के 500-300 A करंड कंज्यूम करता है यही करता है सब किज़ादा है क्योंकि संपूर इंजन को गुमाने का अभार किसमे होता है इसी के उपर होता है होता कि ने क्योंकि सभी जो पूर्जें इस्तिलवस्ता में रहते है और इसके लबस्ता से गतिमान करते समय बहुत ज़्यादा सक्ती की आउशित्ता पड़ती है तो वह सक्ती इसके पास पर होती है जो यही इसके बाद में रहे हैं यहां दिखाई दे रहा है यहां यहां लेकर बगे रहा है पूरी यहां लेकर के अंदर यह आपका पूरा जो मिलकर बना है सब्सक्राया से बुरी घर इसेंबले के अंदर इसेंबल होते हैं जुड़ते हैं आज़ी आगी यह यहांदेंगे की की आपको दिखाई जा Caribbean शेंदर इंट की यहां देख्याताों यह यह अर्प रही होंगी सब्सक्राइव को चार्च सब्सक्राइब करें सोच्छ अंधर 12 वाल उते हैं पटयक्स लेंडर के लिए 4 वाल व्यायों कि यह डिलेट करें दो एक्जास्ट होते है ठीक न है पैचानें गी जैसे ही इंविंक वालो कों़ से एक्जास्त वालो को सबसेका है have no को अज़ को संगर देख दुखत डी जिनकी मोटती है वह कै इस हो खुआ मोटी लिकी पॉटे पाल लाव है that the quality आपको पर दो है कि यहां पूलर कलर्ण हो baik अवर तो कम और करती यानि कि जो थोड़े कुछ इंसे पतले हैं वो कौन से हैं इलेट वालव है कि ना मोटे हैं एक्जास्ट और जो पतले हैं वो इलेट है जिन पर जंग लगावा सा इस प्रिके से थोड़ा सा साफ से दिखाई दे रहें यह इनलेट वालव होता है तो यह इंजन की सबसे अपर का आण होग उता है इसे श्वेंड़ में एडीर से केना नाम से जाना जाता है और इसको अनके मादर से डिका जाता है किर criminal कोटके अद्लियार यह से बास में है तो यहीं पर आप बोलते हैं वह डिस्ट हो गया तो क्या होता है कि परते के वहन के अंदर इंलेट वालो और एक्जास्ट वाल का क्या रखा जाता तो यह रोकर है वालवर की टिप के साथ में इस तरीके से लिए रहती है तो कई बार गैब बढ़ जाता है अब कोगे सब गैब बढ़ने से क्या दिक्कत आती है मैं आपको दिक्कत बताता है अगर एक्जास्ट वालव है उसका गैब कम हो गया तो जो दूशित गेसे हैं वो वहां से कम बहार निकलेंगी और जलने के बाद में यानि कंप्रेशन करेंगी जिससे पाट घर्मी पातर क्या करेंगा फैलेगा और चिपक जाएगा इंजन सीज हो जाएगा तो यह फोटी सी बात है लेकिन बड़ा घर देती है तो इन वाल्वों का गैप रखा जाता है इंजन निर्माता की अनुसार जैसे कोई पोईंट शोला लैसे कुछ रखा जाता है हर एक वहां का अलग लग होता है तो यहां क्या किया जाता है इनका एक यंत्र आता जिसे फ जुसार जो शोटता है उसको के और जो इसको डेते हैं और उसका वह तेलेपर थे सब्सक्रा चेलिफीफ बड़ा जाता है इसको लगनखर जाता और लोग के साथ में लौक यह पैठे में अ इसके बाद में यहां आपको पंप दिखाई दे रहा है यह रोटरी पंप होता है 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 रोटरी पंप है जो की मारुति के अंदर यूज होता है यह थिक ना राटाइब एर क्लिए रहे और यह तो अपर पिस्टन देख्या है था था हलका सा गयराय में चलते हैं यह अपको दिखाई दे रहा है पिस्टन का ऊपर का जो इस्था होता है वो क्राउन या इसके सिर्ष के नाम से जान पिस्तन विद कमश्चन सेमबर दहन कखित सहीत कैं यहाँ देखिए यह खाचे कटे वह यह रिंग ग्रूव होते हैं क्या होते हैं रिंग ग्रूव तो उपर की और जो रिंगें सिट रहती है कांप्रेशन रिंग और निचे की और करते हैं कि शिगाना चले की थुड़ी आप शिगाना पोँच गया अपने बास्तामी तरूटी है तो यहां जो उपर की और आपको दिखाई दे रहा है को कौन सा होती है रिंग गूरूव होती है जिसके अंदर अधर कंपरेशन रिंग संख्या की बात करें कम से कम दो और पर श्रकर नचे है तो वहां उन्सलेंटर की दिवारों को लूब्रिकर्ट करने के बाद में यह ऊसको क्या करते हैं खूर्द कर निचे गिरा देती है और यह जो इससा है फिस्टन का यहां जो कटावा दोल आपको दिखाए देर यह गजन फिन बोस या फिश्टन बोस के नाम से जाना जबता है और बहिए निच्चे की वर इससा है इसको बहुते हैं काइब क्रबिशतर और आपको बचाए कि यह किनेक्टिंग रोड जिसे संयोजक ठट के नाम से भी जनाता है कनेक्टिंग रोड संयोजक ठट और योजग ठट और यह जो हिस्सा है उपर का स्मॉल and bearing है यह वाला एले वाला ऐसा बीगएंड बेरिंस होते हैं और यह जो है बीगएंड बेरिंस काई होती है , जो दो बड़ोगों के ड्वारा इसके साथ में is m puedan ing की जाती है ठीग है यह बीच का हिससा क्या होता हैлекना कि चनल को सेनक होता है ते प्रकार की कौन इसे ने बहुतनों से लोसा ते तो सबसे ज़ादा संब द्रकारे ईंतुब और श्रेश близी म contam side प्रआःक टाइप में प्रथा आप पूर्ण पलवी है likaः ते से 1947 पर चैलिकिए उतडि में anda मिदू पूर्ण पल्लवी यानिके फुल फ्लोटिंग वो यूज होती है तो फुल फ्लोटिंग जो होती है वो इसके अंदर डाल दिखाती है और लास्ट में देखी आपको एक चीज़ों दिखाई दे रही हो वह बहार ना निकले तो यहां एक लोकिंग ग्रूव है इसके साथ में यह सर्कली आपको दिखाई दे रही है जो नोस प्लाइर की सहता से क्या करते हैं इनके अंदर इसको सैट कर देते हैं जिससे की वो बजन पिने बाहर ना आसके इस चीज़ को तो सभी चानते होंगे बई क्या है औरन है गाडियों के अंदर जुरूरी है चीज़ है दो परक अधर का लगा रहता है आप जुब जो इससा होता है आपक जो यूणिवार्सल घूसर होता है तो यह तुसका करना देख है इसे पर यह दो क्रॉस होता है और यह देखिए मा आपको दिखाता हूं ऐद गरेंक्साफट बहुत ही मैत्तरपूर्ण हैं इंजं की बैक्वोन पाइब रिडिडी को कॉम्हु में ईसलिए सपनersonτε इन्जेंगेर डिखन होता है और यह प्रूप का दिखाई देरें के इनलता गर सिर्षल का उसलें हुप धिर नाग प्तिम्हस कि अर्ञ भाक शयांग दिखाला गाँ कर देना जो चोड़ेना इनको छोड़ देना एक दो रीन चार अर्थाथ यह सो आपको सो फ्रेंड इंजन की क्रीज और यह आप आपको फ्यूड टैंक होता है उसके अंदर ये आपको इस तरीके सी मोटर आपको दिखाई देती है जहां पर ये फ्लोट लगा रहा रहता है और यहां catchऊ लिए अब आपको दिखाई देरें उसके दाउस के लिवल इसके बाद में आपको दिखा हूँ तो आपने गाड़ियों की उपर दिखा था फिर भी आपने देख लगें बस यह रेडियेटर है आपको दिखा इदर है उपर के सा आपका टेंग होता है निचीरे सा लोवर टेंग ठीक है ना यहां से बाटर आउटलेट होता है और बाटर जो भाग होता है इसके बाटर आउटलेट होता है जो रेडियेटर के इलेट के साथ में अटेज होता है ठीक है ना और यहां जो आपको दिखा रहा है वाटर फिलर है इस पर जो कैप लगी रहती है वह प्रेशर टाइप के इसके इंदर यूज होती है ठीक है यह द यहहां आगे की और जो आपको ठीका धट आ देका देखी यह दो अप की कलेट है उसके साथ में यह डिस्क होती है यह दोती है फ्रिप्शन द्स थीक और यह उसकी प्रेशर प्लेत होती है na और पीछे की और यह जो आखोरी suffer अब को दिखाई दे रहा है यहां सल्फ इस्टर्टर आ गया जो कि छोटी जाफी जू वहान है जैसे कार वगरा रहती है उंके साथ में यूज होता है यह भी स्टर्टर और यह मैंने आपको दिखाई थे क्यों फिल्टर से जिनमें ब्राइनरी इन प्रोच दाए जिनमें प् घ्ली गुट्रल और प्मीदटर नहीं यहां योल फिल्टर आपे लिकाई करो को मैं हसे ओको यह वह आल ही और रोडो फिल्टर है यह मश्याने के पूरा नाम करें अदूता है लूभरिकेशन क길 डान तो यह और छो आपको दिखाई दे रहे हैं अ Efendimiz क्योंड दिखाई रहे हैं और देखिए इंजन जो अडरिक्ट जो या उध्यायून्तु दिखाई तो कि यहां पर यहाँ पर उपर जो ध्युटि तो इस प्रफिए प्रफिए गवर्नर रगती है जो एक्सिलेटर वायर इससे जुड़ा रहता है इंजन की स्पीड के अनुस्वार क्या करती है गवर्नर क्यों की सब्लाई करती है ठीक है ना तो एक पाईपी फॉम है इलाइन फ्रिलिजेक्शन फॉम है और को दे मेकैनिकल इंजन अब है अब है यह क्या अधिया कि hebben किंजका से कर्फेन पर इंडेकों विकार किलेंटर उंके साथ में सबसे से पहले यह होता है अबीर की होता है यूख दोस्तों आज के लिए नहीं अगले नेक वीडियो में आपनों और जो पार्ट से उनके बारे में भी गहरेशे जानेंगे तो तब तक कि भी सभी को धन्यवाद मुश्चाइब